हेलो traders, I hope आज का भी दिन आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन बीता होगा, क्योंकि आज भी मैक्सिमम intraday stocks में हम लोगों ने टारगेट को अचीव किया है। तो चलिए हमेशा की तरह सबसे पहले हम लोग उन्हीं स्टॉक्स को डिस्कस कर लेते हैं जिसे मैंने आप लोगों के साथ आज के intraday सेशन के लिए शेयर किया था। तो कल के ही वीडियो में ट्रेडर्स मैंने आप लोगों को बताया था कि आज के लिए भी आप लोग चाहे तो बैंक ऑफ बड़ौदा और सन फार्मा इन दोनों को अपने रडार पर रख सकते हैं, क्योंकि इन दोनों के अंदर कल हम लोग को कंसोलिडेशन होते हुए नजर आया था। और आज आप लोग देख सकते हैं कि बैंक ऑफ बड़ौदा के अंदर हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकडाउन होते हुए नजर आया है और एक बहुत ही सुंदर सा फॉल भी इसके अंदर कैच करने के लिए मिला है। सिमिलरली सन फार्मा के अंदर भी हम लोग देख सकते हैं कि आज एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिला है और उसके बाद ये भी अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव किया है। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था टाटा कंज्यूमर। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि आज एक बहुत ही सुंदर सा ब्रेकआउट देखने का मौका मिला है और उसके बाद ये पूरे दिन एक शानदार मोमेंटम को कंटिन्यू किया है। मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था बर्जर पेंट्स। इसके अंदर भी ट्रेडर्स आज हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने का मौका मिला है और ये भी अपने फर्स्ट टारगेट को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव किया है। आज के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था अडानी पोर्ट्स। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि मॉर्निंग सेशन में हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला था लगभग 9:45 के आसपास में और उसके बाद इसके अंदर भी हमारा जो टारगेट है वो सक्सेसफुली अचीव होते हुए नजर आया है। और ट्रेडर्स अगर आप लोगों को कल की वीडियो याद है तो मैंने आप लोगों को बताया था कि इसके अंदर हम लोग को ब्रेकआउट आने पर बाइंग साइड में भी एक अच्छा मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है और इसीलिए दोनों साइड का इंट्राडे लेवल्स मैंने आप लोगों के लिए मेंशन किया था। और आप लोग देख सकते हैं कि उसके बाद यहाँ पर हम लोग को बाइंग साइड में भी एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था और बाइंग साइड में भी ये अपने सारे टारगेट्स को अचीव करते हुए नजर आया है। तो अगर आप में से किसी ने भी अडानी पोर्ट के अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट किया था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आज के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था टाइटन। टाइटन के अंदर ट्रेडर्स मैंने आप लोगों को कल के वीडियो में बहुत ही ज्यादा डिटेल में बताया था कि अगर हम लोग को ओपनिंग इस ट्रायंगल पैटर्न के बीच में होते हुए नजर आता है तो 3290 के ऊपर में हम लोग इसको बाई कर सकते हैं। ब्रेकआउट हम लोग को थर्ड फाइव मिनट में देखने के लिए मिला और उसके बाद ये अपने फर्स्ट टारगेट को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव करते हुए नजर आया है। तो अगर आप में से किसी ने इसके अंदर कोई ट्रेड एग्जीक्यूट किया था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इसके साथ साथ ट्रेडर्स आज के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था एचडीएफसी लाइफ। इसके अंदर मैंने आप लोगों को कल ही बताया था कि असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म हो चुका है और यहाँ पर ब्रेकआउट आने का चांसेस बहुत ही ज्यादा हाई है। 627 के ऊपर में हम लोग को इसको बाई करना था, 630 हमारा फर्स्ट टारगेट था, जैसे ही ब्रेकआउट इसके अंदर देखने के लिए मिला। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था टाटा मोटर्स। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोगों ने कल आवरली टाइम फ्रेम पर एनालिसिस किया था और आज देख सकते हैं कि इसके अंदर एक बहुत ही शानदार मोमेंटम हम लोग का जनरेट हुआ है। हालांकि इनिशियली इसके अंदर हमारा एक छोटा सा स्टॉप लॉस भी हिट हुआ है। अगर हम लोग इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर एनालाइज करेंगे तो देख सकते हैं कि लगभग सवा दस के आसपास में भी इसके अंदर हल्का सा यहाँ पर ब्रेकआउट हम लोग को देखने के लिए मिला था, लेकिन ये अपने इस ब्रेकआउट को सस्टेन नहीं कर पाया था। हालांकि मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर आप लोगों को बता दिया था कि जितने भी लोग टाटा मोटर के अंदर एंट्री ले चुके हैं वो लोग अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके 637.7 के आसपास में ला करके रख सकते हैं। तो I hope first time में भी जितने भी लोगों ने इसके अंदर एंट्री लिया होगा उन लोगों का बहुत बड़ा लॉस इसके अंदर नहीं हुआ होगा। और स्टॉप लॉस ट्रेलिंग का ट्रेडर्स यही बेनिफिट होता है, हम लोग दोबारा से फिर से उसी स्टॉक के अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। और हम लोग देख सकते हैं कि सेकंड टाइम में जब यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था तो एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट आया था और फिर ये कंटिन्यूअसली एक अच्छा खासा मोमेंटम जनरेट करते हुए नजर आया है। तो ट्रेडर्स आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि क्या आप में से किसी ने भी इस मोमेंटम को कैच आउट आज किया था या फिर नहीं किया है। मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था आईआरसीटीसी। आईआरसीटीसी के अंदर ट्रेडर्स आज हम लोग को फर्स्ट फाइव मिनट में ही सेलिंग साइड में हमारा टारगेट अचीव होते हुए नजर आ चुका था। इसी कारण से हम लोग इसके अंदर सेलिंग साइड में कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं कर पाए। हालांकि इसके अंदर मैंने आप लोगों को बाइंग साइड का भी लेवल्स आज प्रोवाइड किया था, 704 के ऊपर में हम लोग इसको बाई कर सकते थे। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि बाई साइड में भी ब्रेकआउट हम लोग को देखने का मौका मिला है, लेकिन उसके बाद ये पूरी तरह से कंसोलिडेट करते हुए ही रह गया। तो जिस कारण से अगर आप लोगों ने इसके अंदर बाई साइड में ट्रेड भी इनिशिएट किया होगा तो नो प्रॉफिट नो लॉस में एग्जिट किए होंगे। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था हिंद कॉपर, जिसके अंदर आज हमारा एक स्टॉप लॉस हिट हुआ है। हम लोग देख सकते हैं कि इसके अंदर भी एक अच्छा ब्रेकआउट हम लोग को देखने के लिए मिला था, लेकिन ये अपने इस ब्रेकआउट को सस्टेन नहीं कर पाया और जाकर के हमारे स्टॉप लॉस को हिट कर गया। और आज के लिए ट्रेडर्स हमारा दूसरा लूजिंग इंट्राडे स्टॉक था रेडिंगटन। रेडिंगटन के अंदर ट्रेडर्स स्टार्टिंग में ही हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही अच्छा खासा हम लोग को फॉलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आया था। उसके बाद ये बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पर कंसोलिडेट भी कर रहा था, लेकिन फिर इसके अंदर एक रिवर्सल स्टार्ट हुआ और ये जाकर के हमारे स्टॉप लॉस को हिट कर गया। हालांकि इसके अंदर भी हम लोगों ने अपने स्टॉप लॉस को 50% से रिड्यूस कर दिया था। और आज के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला इंट्राडे अपडेट रेडिंगटन के ऊपर में ही था कि जितने भी लोग ट्रेड के अंदर एंट्री ले चुके हैं वो लोग अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके 152.5 पर रख सकते हैं, जबकि इनिशियली इसके अंदर हमारा जो स्टॉप लॉस था वो 153 के अराउंड में था। तो I hope जितने भी लोगों का स्टॉप लॉस इसके अंदर हिट हुआ है उन लोगों का मेरे अपडेट के कारण थोड़ा सा लॉस कम हुआ होगा। तो आज भी ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि लगभग 8 या 9 इंट्राडे स्टॉक में हम लोगों ने अपने टारगेट को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव किया है। दो इंट्राडे स्टॉक के अंदर हम लोगों का स्टॉप लॉस भी हिट हुआ है। तो I hope आप सभी लोगों को मेरी एनालिसिस के साथ साथ जो एक्यूरेसी है वो भी पसंद आ रही होगी। तो इसीलिए मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही में ट्रेडर्स चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप लोग देख सकते हैं कि बहुत ही ज्यादा मेहनत लगती है आप लोगों के लिए इतने बेहतरीन intraday stocks को खोजने में। इसके साथ साथ ट्रेडर्स आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में भी कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप लोगों ने आज कौन कौन से इंट्राडे स्टॉक के अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट किया था और ओवरऑल आप लोगों के लिए ये जो वीक है वो कैसा रहा है। तो चलिए ट्रेडर्स अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन स्टॉक्स को जिसे आप लोग मंडे के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं। तो मंडे के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक रहेगा बैंक ऑफ इंडिया, क्योंकि इसके अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को head and shoulder pattern create होते हुए नजर आ रहा है। इसके साथ साथ ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो भी इसके लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल सपोर्ट का काम कर रहा है। तो ऐसे में मंडे के दिन अगर ये अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है, इसके नीचे सस्टेन करता है, तो एक अच्छा खासा इंट्राडे फॉल हम लोग को बैंक ऑफ इंडिया के अंदर देखने के लिए मिल सकता है। मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा अशोक लीलैंड।
अशोक लीलैंड के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को कप और हैंडल पैटर्न क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। तो अगर मंडे के दिन ये अपने इस नेकलाइन को ब्रेक करता है, इसके ऊपर फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में हम लोग को क्लोजिंग देखने के लिए मिलता है, तो फिर एक अच्छा खासा इंट्राडे मूव हम लोग अशोक लीलैंड के अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। मंडे के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा जेएसडब्ल्यू एनर्जी। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को head and shoulder pattern create होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक जो है वो बार बार आकर के अपने इसी क्रूशियल जोन पर सपोर्ट लेता हुआ भी नजर आ रहा है। तो ऐसे में अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकडाउन देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा इंट्राडे मूव हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल सपोर्ट का काम कर रहा था, लेकिन आज लास्ट के इंट्राडे सेशन में हम लोग देख सकते हैं कि ये अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर चुका है। साथ ही में ये जो जोन मैंने ड्रॉ किया हुआ है वो भी एक्सिस बैंक के लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल सपोर्ट का काम करने वाला है। तो अगर मंडे के दिन भी हम लोग को बैंकिंग सेक्टर में हल्का सा सेलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आता है और एक्सिस बैंक अपने इस जोन को ब्रेक कर देता है, यानी कि आज के लो का ब्रेकडाउन हम लोग को देखने के लिए मिलता है, तो फिर हम लोग इसके अंदर भी एक अच्छा खासा इंट्राडे ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा हैवेल्स। हैवेल्स के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। तो इसके अंदर मंडे के दिन आइदर हम लोग को अपसाइड में या फिर डाउन साइड में मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि पिछले दो चार दिन से हम लोग देख सकते हैं कि ये बहुत ही टाइट जोन में कंसोलिडेट कर रहा है। तो ऐसे में अगर इस स्टॉक के अंदर वीकनेस रहता है और ये नीचे में आकर के अपने इस सपोर्ट को ब्रेक करता है तो फिर हम लोग सेलिंग साइड में अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन ट्रेडर्स अगर ये 1400 के साइकोलॉजिकल लेवल का ब्रेकआउट दे देता है तो फिर हम लोग को एक अच्छा खासा अपसाइड का भी मूव इसके अंदर देखने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए हैवेल्स के अंदर भी दोनों साइड का लेवल्स मैंने आप लोगों के लिए मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे भी नोट डाउन कर लीजिएगा। कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा बजाज फिनसर्व। बजाज फिनसर्व के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही अच्छा खासा मोमेंटम हम लोग को जनरेट होते हुए नजर आ रहा है, वो भी एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में। और यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि स्टॉक के अंदर हल्का सा कंसोलिडेशन भी हो चुका है। तो ऐसे में अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा रैली हम लोग बजाज फिनसर्व के अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। और मंडे के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा टाटा कम्युनिकेशंस। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। इसके साथ साथ ट्रेडर्स अगर आप लोग ध्यान से देखिएगा तो यहाँ पर आप लोग को एक बहुत ही बेहतरीन हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी क्रिएट होते हुए नजर आएगा। तो ऐसे में अगर कल ये अपने इस पैटर्न का ब्रेकडाउन हम लोग को दे देता है तो एक अच्छा खासा इंट्राडे मूव हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए टाटा कम्युनिकेशंस को भी आप लोग जरूर अपने रडार पर रखिएगा। मंडे के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा रिलायंस। रिलायंस के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि पिछले कुछ दिनों से हम लोग को एक अच्छा खासा मोमेंटम जनरेट होते हुए नजर आ रहा है। ऑलरेडी रिलायंस के अंदर हम लोग को एक क्रूशियल ब्रेकआउट देखने का मौका मिल चुका है। उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि रीटेस्टिंग भी हुआ है और फिर से एक अच्छा मोमेंटम जनरेट हो रहा है। साथ ही में ये जो ट्रेंड लाइन है वो भी इसके लिए बहुत ही क्रूशियल रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। तो ऐसे में मंडे को अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा इंट्राडे मूव हम लोग रिलायंस के अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। और मंडे के लिए ट्रेडर्स एक बार फिर से हम लोग टाइटन को भी अपने रडार पर रखेंगे, क्योंकि इसके अंदर अभी भी हम लोग देख सकते हैं कि उतना अच्छा मोमेंटम हम लोग को जनरेट होता हुआ नजर नहीं आया है। हालांकि आज ये अपने फर्स्ट टारगेट को डेफिनेटली अचीव किया था ब्रेकआउट देने के बाद में, लेकिन उसके बाद ये फिर से खुद को बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट कर चुका है। तो ऐसे में फिर से मंडे के लिए इसके अंदर दोनों साइड का पॉसिबिलिटी क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। अगर यहाँ पर ये अपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो फिर हम लोग बाई साइड में अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन ट्रेडर्स आप लोग ये भी देख सकते हैं टाइटन के अंदर कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो इसके लिए बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट का काम कर रहा है। इसके ब्रेकडाउन आने पर हम लोग को एक अच्छा खासा इंट्राडे फॉल भी इसके अंदर कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए टाइटन के अंदर भी दोनों साइड का लेवल्स मैंने आप लोगों के लिए मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे भी नोट डाउन कर लीजिएगा। और वीडियो में ट्रेडर्स आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है और अगर आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आ रही है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही में ट्रेडर्स अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए अब हम लोग वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। मंडे के लिए मेरा आखिरी इंट्राडे स्टॉक रहेगा डी मार्ट। डी मार्ट के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो हमारी एनालिसिस है वो डेली टाइम फ्रेम के ऊपर में है, यानी कि अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा इंट्राडे मोमेंटम हम लोग इसके अंदर कैप्चर कर सकते हैं। क्योंकि ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि डीमार्ट के अंदर एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को पेरेंट पैटर्न क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। अगर मंडे के दिन ट्रेडर्स यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है और पूरे दिन डीमार्ट अगर अपने इस ब्रेकआउट को सस्टेन कर लेता है तो फिर स्विंग पर्पस के लिए भी हम लोग इसको कंसीडर कर सकते हैं। हालांकि इस संडे को मैं आप लोगों के लिए स्विंग एनालिसिस वीडियो भी डेफिनेटली अपलोड करूंगा। अगर आप लोग चाहते हैं कि उस वीडियो के अंदर मैं कोई पार्टिकुलर स्टॉक को भी डिस्कस करूं तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, या फिर आप लोगों को किसी भी अदर स्टॉक से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो भी आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि आप लोगों की हेल्प कर पाऊं। तो मंडे के लिए ट्रेडर्स आप लोग डीमार्ट को भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा, इसका भी लेवल्स मैंने आप लोगों के लिए मेंशन कर दिया है। तो मंडे के लिए ट्रेडर्स आप लोग इन सारे इंट्राडे स्टॉक को अपने रडार पर रख सकते हैं। और अगर इन सारे इंट्राडे स्टॉक के अंदर कहीं पर भी मैं अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करता हूं या फिर कहीं पर भी कोई चेंजेस करने का जरूरत आता है तो उसकी जानकारी मैं आप लोगों को अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। तो इसीलिए आप लोग इसे भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके साथ साथ ट्रेडर्स अगर आप लोग मुझसे पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हैं तो मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि अभी अर्निंग्स रिजल्ट्स आने शुरू हो चुके हैं, तो अगर आप लोग भी stockmarket से जुड़े हुए न्यूज से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो आप लोग चैनल की MEMBERSHIP को ज्वाइन कर सकते हैं सिर्फ 89 रुपीज पर मंथ के ऑफर प्राइस पर। और जितने भी लोग चैनल की MEMBERSHIP को ज्वाइन करते हैं उन सभी लोगों को एक stock market WhatsApp news group में जुड़ने का मौका मिलेगा, जहां पर पर्सनली मैं हर एक स्टॉक से रिलेटेड न्यूज को शेयर करता हूं। तो आज के लिए ट्रेडर्स बस इतना ही। I hope आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आई होगी। धन्यवाद।